Student, how are you everybody. आज हम मैथ सब्जेक्ट में नया टॉपिक पढ़ेंगे। तो आपको सबसे पहले पेज नंबर 104 निकालना है। उसमें यहाँ पे दिया है रीडिंग द क्लॉक. क्या है? रीडिंग द क्लॉक. तो उसमें क्या है? Filling the missing numbers in the clock. तो ये जो पिक्चर है वो क्लॉक का पिक्चर है जो सभी के घर पे है ही। आपने देखा है कि क्लॉक कैसा है, है ना? तो आज हम ये क्लॉक कैसे आपको सीखना है वो मैं पढ़ाती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखो वन टू ट्वेल्व दिया हुआ है, उसके बाद वन दिया है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फिलिंग द मिसिंग नंबर्स. यहाँ पे जो मिसिंग नंबर है वो आपको लिखना है। तो वो कैसे लिखना है, तो जैसे यहाँ पे दिखाया है कि राइट साइड से वन नंबर लिखा है, तो आपको भी राइट साइड से ही नंबर लिखना है। तो वन के बाद कौन सा नंबर मिसिंग है, तो कि टू। टू के बाद कौन सा नंबर नहीं है, तो कि थ्री। थ्री के बाद कौन सा नंबर नहीं है, फोर। फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, सिक्स के बाद सेवन, सेवन के बाद एट, एट के बाद नाइन, नाइन के बाद वन जीरो टेन और उसके बाद one one eleven. That means के total one to twelve number clock के अंदर होता है, उससे ज़्यादा के उससे कम एक भी नंबर होता नहीं है। तो उसमें वन टू ट्वेल्व नंबर होता है। तो यहाँ पे देखो ये जो है वो बिग हैंड है और ये जो है वो स्मॉल हैंड है। ओके, तो यहाँ नीचे लिखा है a clock has a long hand and a short hand. यहाँ पे दिखाया गया है कि एक लॉन्ग हैंड है और एक शॉर्ट हैंड है। The short hand tells the time. That means कि जो शॉर्ट हैंड है वो जो नंबर पे होता है वो टाइम बताता है। यहाँ पे देखो टू नंबर पे यहाँ पे दिया है, तो ये टू ओ क्लॉक हुआ है। ओके, तो वैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया है सेम वही टाइम का कि the time is two o'clock. जो शॉर्ट हैंड है वो टू नंबर पे है, तो उस हिसाब से यहाँ पे टू ओ क्लॉक दिया हुआ है। वैसे ही बहुत दूसरे फोर एग्जाम्पल यहाँ पे दिए हैं, वो देखो। See the short hand and tell the time. तो यहाँ पे आपको लिखना है। तो जो शॉर्ट हैंड है, मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया है कि जो शॉर्ट हैंड है जो नंबर पे है वही टाइम होता है। ओके, जो बिग हैंड है उसमें जो दिखाते हैं वो तो ट्वेल्व पे ही होता है, लेकिन जो शॉर्ट हैंड जो भी नंबर पे हो, यहाँ पे बहुत सारे नंबर दिया है, तो उनमें से जो भी नंबर पे ये शॉर्ट हैंड हो वही टाइम बताता है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बिग हैंड है ट्वेल्व पे और शॉर्ट हैंड कौन से नंबर पे है, ध्यान से देखो बच्चों, तो के फाइव पे। तो यहाँ पे कौन सा आएगा, फाइव ओ क्लॉक। ओके, वैसे यहाँ पे दूसरी घड़ी दी है तो उसमें देखो ये बिग हैंड ट्वेल्व पे है और शॉर्ट हैंड कौन से नंबर पे है? तो के नाइन पे। तो यहाँ पे क्या आएगा? नाइन ओ क्लॉक। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखो बिग हैंड ट्वेल्व पे है और शॉर्ट हैंड थ्री पे, तो शॉर्ट हैंड कौन से नंबर पे है? थ्री पे। तो यहाँ पे कौन सा टाइम आएगा? थ्री ओ क्लॉक। वैसे यहाँ पे शॉर्ट हैंड टेन नंबर पे है, कौन से नंबर पे है? टेन। तो यहाँ पे आएगा टेन ओ क्लॉक। ऐसे बहुत सारे यहाँ पे नंबर दिए हुए हैं, तो उस हिसाब से आपको शॉर्ट हैंड जो नंबर पे होता है वो ही उसका टाइम बताता है। तो यहाँ पे देखो, जैसे कि मैंने आपको दो तीन एग्जाम्पल दिया है, वैसे यहाँ पे दूसरा भी हो सकता है क्योंकि वन टू ट्वेल्व तक के होते हैं। तो ये बिग हैंड ट्वेल्व पे है और स्मॉल हैंड सेवन पे है, तो कौन सा हुआ? सेवन ओ क्लॉक। फिर दूसरा है वैसे ही एट। तो बिग हैंड यहाँ पे देखो, ये जो है वो बिग हैंड है, ये जो है वो शॉर्ट हैंड है, है ना। तो जो शॉर्ट हैंड है वो एट नंबर पे है, तो कितने बजे? एट ओ क्लॉक। तो आपको वही ध्यान रखना है कि जो शॉर्ट हैंड जो नंबर पे होता है वो टाइम बताता है, तो वही टाइम आपको यहाँ पे लिखना है। नीचे दिया है listen to the rhymes and repeat it. Listen to the clock, tick tock tick tock, see its hands move round and round, round and round, listen to the its bell, ding dong ding dong. ये जो राइम्स है उसमें क्या कहना चाहते हैं? तो क्या लिसन, लिसन मतलब सुनना है। लिसन टू द क्लॉक, तो क्लॉक क्या करता है, कैसा आवाज निकालता है? तो कि टिक टॉक टिक टॉक, ऐसे उसकी आवाज होती है। फिर सी इट्स हैंड्स मूव, उसके जो हैंड्स है वो क्या करते हैं? मूव करते हैं। ऐसे मैंने आपको दिखा है ना, यहाँ पे आपने देखा है ना कि ये जो राउंड में फरता है वो मूव जो करता है, उस हैंड्स यहाँ पे दिए हैं वन टू एंड थ्री, तो वन एंड टू हैंड्स उसके दिए हैं, वो मूव करते हैं। तो वो कैसे करते हैं? तो कि round and round, round and round, मतलब वो राउंड में फरते हैं, है ना? Listen to the its bell ding dong ding dong. उसका जो बेल है उसका आवाज़ कैसे आता है? डिंग डोंग डिंग डोंग, ऐसा उसका आवाज़ आता है। तो दोबारा आपको मेरे साथ ये राइम्स करनी है। Listen to the clock tick tock tick tock, see its hands move round and round round and round. Listen to the its bell ding dong ding dong. तो उसकी जो आवाज़ आती है वो टिक टॉक टिक टॉक आती है, और वो उसके जो बेल होता है वो कैसा होता है? डिंग डोंग डिंग डोंग। तो वो खास ध्यान रखना। ऐसे पुरानी घड़ी अभी तो नहीं होती है, लेकिन कई बच्चों के घर पे अगर हो तो आप ध्यान से सुनना, उसका जो आवाज़ आती है वो टिक टॉक टिक टॉक बहुत ही साइलेंट में आती है। तो आप ध्यान से सुनोगे तो आपको पता चलेगा, है ना। और वो वो जो हैंड है वो क्या करते हैं, तो क्या राउंड में मूव करते हैं। कैसे करते हैं? राउंड में, है ना। उसके बाद है उसका बेल। तो बेल कैसा होता है, तो कि डिंग डोंग डिंग डोंग, है ना बच्चों। तो ये हुआ क्लॉक का टॉपिक। ये जो आपको मैंने पढ़ाया है वो क्लॉक है। उसमें मेन आपको याद रखना है कि क्लॉक के अंदर वन टू ट्वेल्व नंबर ही होते हैं, उसमें से एक भी कम नहीं और एक भी ज़्यादा नहीं। वो आपको खास ध्यान रखना है कि क्लॉक में कितने नंबर होते हैं, वन टू ट्वेल्व। ओके, उसमें कितने हैंड होते हैं, टू हैंड्स होते हैं। एक बिग हैंड होता है और एक शॉर्ट हैंड होता है, है ना। Long hand and short hand, वो खास याद रखना। कैसा? लॉन्ग एंड शॉर्ट, वो टू हैंड्स होते हैं। तो घड़ी के अंदर ये दो बात आपको बहुत ही ध्यान रखनी है। ओके बच्चों, बाय। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके।